वहीं भारतीय जनता पार्टी अल्पसंख्यक मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जमाल सिद्दीकी आज मेरठ पहुंचे, जहां उन्होंने पार्टी के कार्यकर्ताओं के साथ बैठक की। इसी सिलसिले में bjp अल्पसंख्यक मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष ने जनतंत्र टीवी से की खास बातचीत, देखिए।
साथ मौजूद हैं भाजपा अल्पसंख्यक मोर्चे के राष्ट्रीय अध्यक्ष जमाल सिद्दीकी साहब, जो पश्चिमी उत्तर प्रदेश के दौरे पर पहुंचे हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए खुद जमाल सिद्दीकी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर, सबसे पहले आपका स्वागत है।
बहुत बहुत शुक्रिया।
सर, पहले आप आज पहली बार मेरठ दौरे पर आए हैं, उत्तर प्रदेश के दौरे पर हैं आप 2 दिन से, तो मेरठ में आज हैं, तो मेरठ में क्या कार्यक्रम है आज? जो
आज यहाँ पर जो हमारे क्षेत्रीय अध्यक्ष हैं रिजवान मीर साहब और उनकी टीम जो है, उन्होंने करीब के जो 4-5 ज़िले हैं उनकी यहाँ बैठक बुलाई है। मैं अध्यक्ष बनने के बाद सभी प्रदेश में जा रहा हूँ। वहाँ जो हमारे साथी हैं जो काम कर रहे हैं, उनकी कठिनाई क्या है, उनको कहाँ कहाँ परेशानी आ रही है, संगठन कमज़ोर कहाँ है, हमारी जो उपस्थिति है वो बूथों पे किस तरह है, उन सब की जानकारी मैं ले रहा हूँ। और उस जानकारी को लेकर मैं अल्पसंख्यक मोर्चे को इस बार बड़ी संख्या में बूथों पर ले जाना चाहता हूँ। भारतीय जनता पार्टी ने हमेशा कोशिश किया है, इसी कोशिश का नतीजा है कि भारतीय जनता पार्टी ने पार्टी में अल्पसंख्यक मोर्चा बनाकर रखा है कि बड़ी संख्या में, बड़ी तादाद में मुसलमान समाज आए और अपनी समस्याओं को भारतीय जनता पार्टी के प्लेटफॉर्म से उठाए और उसको हल कराए, सरकार से काम कराए। तो मुझे लगता है कि इन सब बातों को जब हम लेकर जाएंगे, नीचे तक चर्चा करेंगे, सच्चाई बताएंगे, लोगों को इतिहास बताएंगे कि किस तरह से कांग्रेस ने हमें ठगा है, किस प्रकार मुलायम सिंह मुल्ला तो बन गए लेकिन विकास नहीं किए। आज आप देखेंगे उन्होंने सरकार चलाई, क्या मिला? अखिलेश यादव मुसलमानों के दोस्त तो बन गए, भाई तो बन गए, लेकिन काम नहीं किया। मायावती जी ने वोट तो ले लिया लेकिन काम नहीं किया। काम किया होता तो आज हम इतने पिछड़े होते, तब तो भारतीय जनता पार्टी नहीं थी। दुश्मन कौन होता है जो पीठ में छुरा घोपे? दुश्मन तो कांग्रेस है, उन्होंने पीठ में छुरा घोपा है, अपने बने लेकिन कभी अपनापन नहीं दिखाया।
जमाल साहब, जिस तरह से बात करें, विधानसभा चुनाव हमारे यहाँ तैयार है, तो विधानसभा चुनाव को लेकर आम आदमी पार्टी और अब ओवैसी भी प्रदेश की तरफ कूच कर रहे हैं, तो उसको लेकर आपकी क्या रणनीति है प्रदेश में?
मैं तो हर जगह ही बताता हूँ लोगों को कि जिस प्रकार से मुसलमानों ने आज़ादी के वक्त मुस्लिम लीग का साथ दिया था और मुस्लिम लीग के सांसदों ने जिन्ना के नेतृत्व में देश को बांटा, तो जिन्ना के पद चिन्हों पर चलने वाला ओवैसी ये अगर कामयाब होता है तो देश फिर बटेगा, देश में नफरत होगी।
देश में हिंदू मुसलमान को अलग किया जा रहा है। ये जो कट्टरवादी लोग हैं, ये जो देश के बांटने वाले लोग हैं, ये जिन्ना की सोच वाले जो लोग हैं, मुझे लगता है कि इनसे मुसलमान को सावधान रहने की आवश्यकता है। ये सब जो है मुखौटा ओढ़ के बैठे हुए लोग हैं और मुझे लगता है कि इनके मुखौटे को फाड़ने का हम लोग जरूर करेंगे।
धन्यवाद। जिस तरह से आपने देखा, जमाल साहब का साफ तौर पर कहना है कि ओवैसी हो, आम आदमी पार्टी से अरविंद केजरीवाल हो, उनके प्रदेश में आने से भाजपा पर कोई असर नहीं पड़ेगा। भाजपा पूरी तरह से मजबूत है और बूथ लेवल पर अल्पसंख्यक मोर्चा अब काम करेगा। सादिक खान, जनतंत्र टीवी, मेरठ।
खबरों के निष्पक्ष विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Jantantra TV and press the bell icon. Never miss any update.